ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं आपको एक ऐसा तंत्र बताऊंगा जिससे कि आप किसी को भी अपने अनुकूल कर सकते हैं। बहुत सारे केसेस आ रहे हैं जिसमें कि पति डाइवोर्स देना चाहता है, रिश्तों में मिठास ख़त्म हो गई है, वो स्पार्क नहीं है और रोज़ तू तू मैं मैं होती है और जो भी उपाय करते हैं उनके काम में नहीं आते। बहुत से ऐसे भी लोग हैं जिनका कि मेरे उपाय करके काम बन चुका है, लेकिन जो साधनाएं नहीं कर सकते, गृहस्थ में हैं, घर में रहते हैं और ऐसा चाहते हैं कि घर में कुछ हो जाए जो वो घर पे ही कर सकें, तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए आज मैं उजागर करूंगा एक बहुत ही प्राचीन ऐसा यंत्र जो कि किसी को भी वशीभूत कर सकता है। लाखों लोगों का काम बनाने के बाद आज मैं इस यंत्र को उजागर करूंगा। ये यंत्र इतना पावरफुल है कि पहले ही दिन से असर दिखाना शुरू कर देता है, लेकिन जो जो सामग्री इसमें बताई गई है वो ओरिजिनल होनी चाहिए। मैंने बहुत से ऐसे यंत्र देखे हैं, बहुत से ऐसे तंत्र देखे हैं जिनमें कि बिल्कुल ही नए साधक थे, लेकिन उन्होंने जो है यंत्र को साध लिया। उन्होंने भरसक प्रयास किया और जो भी साधनाएं बताई गई, जिस प्रकार बताई गई और जो जो सामान उसमें लगना था वो ओरिजिनल लिया और इसके बाद जो असर दिखे वो बहुत ही अच्छे थे। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो कि मार्केट में जाके सामान खरीदते हैं। तो मैं आपको बता दूं, मार्केट से अगर आप कुछ भी खरीदते हैं, एक शहद ही ले लीजिए, वो भी नकली है, चाहे किसी भी ब्रांड का ले लीजिए। तो अभी कल परसों ही मेरे पास एक साधक आए, उन्होंने कहा कि मेरा काम बन गया और मैंने शहद जो है वो छत्ते से तोड़ के लगाया था। तो आप सोचिए कि जिनके काम बन रहे हैं वो असली चीज़ें ले रहे हैं जो नेचर हमें प्रोवाइड करती है, ना कि डिब्बों में बंद। तो किसी भी प्रकार की शुद्ध सामग्री अगर आपको चाहिए तो काली विद्या डॉट कॉम पर जाइएगा, वहाँ पर आपको हर एक चीज़ शुद्ध मिलेगी। हम गांव देहात में जाते हैं, वहाँ से चीज़ें कलेक्ट करते हैं, हिमाचल में जाते हैं, सिरमौर में जाते हैं, मनाली में जाते हैं, जहाँ जहाँ से मिल सके वहाँ वहाँ से ऐसी जड़ी बूटियाँ कलेक्ट करते हैं जो कि मानव का कल्याण कर सकें।
और न जाने कितने जंगलों में, कितने बीहड़ों में हम भटकते हैं, तब जाकर हमें ये जड़ी बूटियाँ मिलती हैं। और फिर जब इनसे काम किया जाता है तब ये चीज़ें जो हैं वास्तव में दिखती हैं कि हाँ, चमत्कार नाम की भी कोई चीज़ होती है। और लोग क्या करते हैं कि बाज़ार में जाते हैं, जो भी मिला वो उठा लेते हैं और उसके बाद उनका काम नहीं होता। तो अगर वास्तव में आपको देखना हो कि चमत्कार कैसे होते हैं तो असली सामान लीजिए, अपने किसी आस पड़ोस में जाइए, वहाँ से आप शहद का जो है ढूंढ कर लाइए, जो छत्ता होता है उसमें से शहद लीजिए, उसके मोम के साथ शहद लीजिए, तो काम बहुत जल्दी बनते हैं। खैर, आते हैं अपने इस महापति वशीकरण या फिर जिसको भी आप वश में करना चाहें उसको वश, वश में करने के लिए आज मैं आपको एक तंत्र दूंगा। इसमें जो सामग्री लगेगी वो शुद्ध होनी चाहिए। चाहे तो आप खुद तोड़ कर लाएं, किसी से मंगाएं, लेकिन शहद जो है वो ओरिजिनल चाहिए। असली शहद आपको छत्ते में मिलेगा, छत्ता अगर हो तो वही तोड़ के ले आएँ और उससे इस यंत्र का निर्माण करें। आपको इसमें कुछ चीज़ें लगेंगी, जैसे कि असली शहद, सांप की केचुली, रोली, कामिया सिंदूर और भोजपत्र। भोजपत्र अगर ना हो तो आप कोई पेड़ की छाल भी ले सकते हैं, उस पर बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है कि दिवाली की रात में कामिया सिंदूर आपको लेना है। अब कामिया सिंदूर आपको काली विद्या डॉट कॉम पर मिल जाएगा और कहीं से ना लीजिएगा, वहीं से लीजिएगा, क्योंकि उसकी प्रामाणिकता मैं आपको देता हूँ। उससे आपको ये यंत्र बना लेना है। इस यंत्र की सिद्धि होगी एक हज़ार आठ बार क्लीम कामदेवाय नमः के मंत्र से। बस ये जपिए, इसको हाथ में लेकर जब आप इसका निर्माण पूरा कर लें, और इसको कामिया सिंदूर से ही बनाना है, और कोई सिंदूर से बनाएंगे तो ये काम नहीं करेगा। भोजपत्र पे बनाइएगा और अपना मुख जो है वो सूर्य की तरफ रखिएगा। और जब ये बन जाए तो इसको अपने हाथ में लेकर आपको एक हज़ार आठ की संख्या में क्लीम काम देवाय नमः का जाप करना है। ऐसा करने से ये सिद्ध हो जाएगा। इसको लोबान, धूप, दीपक सब दिखाकर एक कांच की शीशी में बंद कर दीजिएगा। ऊपर से आपको इसमें शहद डालना है जो असली होता है मोम के साथ। तो इतना डालना है कि ये उसमें डूब जाए। चाहे तो इस यंत्र को छोटा बना लीजिएगा और उस शीशी में इसको भर के अपने किसी निश्चित स्थान में जहाँ पर कि कोई आता जाता ना हो, कोई बीहड़ हो, कोई उजाड़ हो, वहाँ पर जाकर गाड़ आइएगा। और ये जो यंत्र है ये आपको सांप की केचुली में लपेटकर फिर बोतल में डालना है।
इसके बाद जन्म जन्मांतर तक जिसके लिए आप ये कर देंगे वो आपके गुण गाता रहेगा उम्र भर। ये जो जीवन है ये पूरा समाप्त भी हो जाएगा, फिर भी वो बस आप ही के गुण गाता रहेगा। अब इसको बनाना कैसे है? अब दिवाली की रात है बारह बजे। बारह बजे आपको क्या करना है, इस यंत्र का निर्माण करना है। निर्माण करते हुए आपका जो मुख है वो सूर्य की तरफ रहेगा और जो आपका आसन रहेगा वो मृग चर्म का रहेगा। मृग चर्म ना हो तो आप ऊन का आसन ले सकते हैं, कोई कंबल बिछा लीजिएगा। और जब ये यंत्र निर्माण करें तो आपका जो शरीर है वो धरती पर टच ना हो। कुछ ऐसा प्रबंध कीजिएगा कि आप उस कंबल पे ही रहें और इस यंत्र का निर्माण हो जाए। जब निर्माण हो जाए तो इसको एक हज़ार आठ की संख्या में अभिमंत्रित कीजिएगा इस मंत्र से जो मैंने अभी आपको बताया, क्लीम काम देवाय नमः। और फिर इसको सांप की केचुले में लपेटकर आप जो चाहे छोटी हो बड़ी हो शीशी लीजिएगा कांच की और उसमें इसको रख दीजिएगा। इतना शहद डालना है कि ये डूब जाए उसमें, और जो शीशी है वो एयर टाइट होनी चाहिए। जब तक ये शीशी वहाँ पर रहेगी, किसी सुनसान में, किसी बीहड़ में, किसी उजाड़ में, इसको ऐसी जगह गाड़ी है कि कोई निकाल ना पाए, क्योंकि अगर ये निकाल दी किसी ने और तोड़ दी तो वो जो आपका जादू था वो ख़त्म हो जाएगा। ये जब तक वहाँ पर रहेगी तब तक वो जो भी आदमी होगा वो आपके अनुकूल रहेगा। आपको इस यंत्र के पीछे अपना और साथी का नाम लिखना है। साथी का नाम लिखकर इसको कहीं पर भी गाड़ दीजिएगा। और याद रहे, जब भी आप ये क्रिया करें <clears throat> तो कोई आस आपको देखे ना, आसपास कोई हो ना, बीहड़ में करना होता है ये सब कुछ। एक बार शीशी गाड़ दी तो उसको फिर मुड़कर नहीं देखना। आप भूल जाइए कि आपने ऐसा कोई कर्म किया था। इसके बाद जहां आप जाएंगे वहां आपकी जय जयकार हो जाएगी। वो जो व्यक्ति है वो बस दिन रात आप ही के बारे में सोचता रहेगा। मैंने तो ऐसे भी केसेस देखे हैं जिसमें कि पहले ही दिन में वो बंदा जो है वो साध्य के घर के सामने आके खड़ा हो गया। ऐसे ऐसे केसेस। तो ये प्रयोग कीजिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपने जो है इसको कितने दिनों में साध लिया, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि उन्होंने एक महीने में ये किया, दो महीने में इसका असर दिख गया, लेकिन बात वही होती है कि कहीं ना कहीं त्रुटि होती है। अगर त्रुटि ना हो, सारा सामान जो है वो सिद्ध बिल्कुल असली हो, तो ये एक ही दिन में काम कर जाता है।
बहुत ही पावरफुल, बहुत ही चमत्कारी रूप से ये काम करने वाला यंत्र है और इस यंत्र को सिद्ध करके भी हम देते हैं, आपको काली विद्या डॉट कॉम पर मिल जाएगा। अगर कोई सामग्री चाहिए वो भी आपको वहाँ पर मिल जाएगी, या फिर कोई त्रुटि लग रही हो, कुछ मंत्र समझ में ना आ रहा हो, कोई आपको जो इसका प्रोसेस है उसमें कुछ समझ में ना आ रहा हो, तो आप कॉल कर सकते हैं triple nine two eight four सोलह पच्चीस। और जो जो प्रोडक्ट इसमें लग रहे हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ से आप जाके परचेज़ कर सकते हैं। और जब ये प्रोसेस आप शुरू करें तो याद रखिएगा, इसको दिवाली से पहले पहले जो है आपको ये सामान इकट्ठा कर लेना है। पहले इसका इकट्ठा कर लीजिए, फिर दिवाली की रात में आठ बजे से बारह या दो बजे के बीच में आप ये सारा कर सकते हैं। इसको करते वक्त आप ये याद रखें कि आपके आसपास कोई ना हो, जहाँ पर आप निर्माण करें उस जगह पर भी कोई दूसरी आत्मा ना हो, बस आप अकेले हों। और अपने यंत्रराज से आज्ञा लीजिएगा कि जो मेरा ये अनुष्ठान है इसको सफल करें और जो मैं चाहती हूँ चाहता हूँ उसको पूर्ण करें। हाथ जोड़कर प्रणाम करके इस जो बॉटल आपने बनाई है इसको किसी सुनसान जगह पे गाड़ आएँ और फिर देखिए किस तरह से ये प्रकृति चमत्कार करती है। जिस तरह से एक आ, बीज अंकुरित होता है, उसमें से पौधा निकलता है, ठीक उसी भली प्रकार ये जो यंत्र आपने लगाया है इसका पेड़ बनेगा। धीरे धीरे जो जो भी आपने जिसका भी नाम वहाँ पर लिखा है वो आपके वशीभूत हो जाएगा। बस ना वो दिन देखेगा ना रात, आप ही की माला जपता रहेगा। उसे सपनों में आप दिखेंगे, जहाँ वो देखेगा उसे आप दिखेंगे। कई लोग ये भी पूछते हैं कि कहीं पागल तो नहीं हो जाएगा, तो पागल नहीं होते इसमें, बस उनकी जो सोचने समझने की शक्ति होती है वो आप ही तक सीमित रहती है। किसी और को वो मतलब देख देखना भी पसंद नहीं करेंगे, बस जहाँ देखेंगे वहाँ आप दिखेंगे। तो इस तरह का जादू, इस तरह का जो ये चाम है, ये आप स्वयं कर सकते हैं और इसको एक बार आजमाइए, मुझे बताइएगा कि कितनी जल्दी इस चाम ने आपके लिए काम किया। धन्यवाद।